वेलकम बेक गाईस आपका देव इंस्टिटूट में स्वागत है आज हम आपके लिए एकोनोमिक्स का चैप्टर नंबर वन पार्ट टू लेके आ चुके हैं इसमें हम आपको डिफरेंस बिट्विन माइक्रो एकोनोमिक्स एंड मैक्रो एकोनोमिक्स बताएंगे तो चलिए स्टार्ट करते हैं डिफरेंस बिट्विन माइक्रो एकोनोमिक्स एंड मैक्रो एकोनोमिक्स सबसे पहले डिफरेंस आता है माइक्रो एकोनोमिक का तो सबसे पहले जो हमारे डिफरेंस है एक भी डिफ इक्रो के माईकरो कि उसला है जो ने नील इक पॉइंटें पर यह हमारा मैक्रोके नो लंबिक ग्रीक वर्ट से लिया गया है ज्यादतर क्या आअँता लेकिन फ्रट सहले 5 पर यह ही की जगा है को माइक्रो मारे यह ले具 लेटिन वर्ट पर मिक्रोस यह हमारा जीत बोला जाता है सीज़ा एकLaj मिक्रोस जिसका मतलब है मारा स्मूल ठीक है अब आता है मारा मैक्रो जो मारा वर्ड है मैक्रो एकनोमिक वे लिया गया है वो भी ग्रीक वर्ड से पर जो मारा मैक्रो है मैक्रो वर्ड यह मारा लेटिन वर्ड है यह वी और ग्रीक वर्ड में इसका मतलब है मैक्रोस मैक्रोस मै जैसे आपको बताया था दिकी जगह के आ जाता है और थी की जगह के आ जाएका हमारा इसे की जगह मारा के आ जाता है जिसका मतला बैस लार्ज बड़ी क्वांटिटी में में ठीक है जी अब आता है सेकेंड पॉइंट इस्टेटेट्स अबाउट इंडिवीज्वल एकनोमिक रिलेशन और इश्यू लाइक एस हाउसोल्ड फॉर्म कंज्यूमर एक्सेटरा मतलव यह बताता है हमें एक सिंगल इंडिवीज्वल इकनोमिक के बारे में निमें इस्यू के बारे में जैसे कि जो हमारे हैं guessing अगर मेक्रो इ 2024 कि बात करें में करोड़ में में मेंहारा विज इस पोइंट है इठ अबाउट ओनली है और और इकनूमिक ऐसे एक्रीगेट होल एकोनोमी यह बताता है हमें एक्रीगेट इकतो दुन में किala मानिकी पूरी एकानोम और प्रेडियूसर में डिपेंडिंग और बजट एंड वैरियेबल अभी एक ओपर रिवाइस करेंगे जिसको सुन में आया पर इसको समझो याद मत करो इस डिल्स वेद हैं हाओ एक प्रेडियूसर अपने डिजीशन लेते हैं और वह डिपेंड रहते हैं बजट पर और वै प्रेंटा फेंग आ पूंपोनेंट यह अजिंग अब आते हैंसे सब्सक्राइब ब्रेट सथोराथ हैं यह बटाता है कि कैसे सब्णू म् parents एक। सेक्टर्स जैसे हमारे कंस्यूमर्स सेक्टर गोर्मेंट सेक्टर या हाउसोल्ड प्रेड्यूसर सेक्टर्स या फोरेंच सेक्टर कैसे डिसीशन अपने आप लेते हैं यहाँ पर जो यह प्रेड्यूसर सेक्टर की बात कर रहा है एिप्रेडुंसाय सैक्टर क्या है इंडस्टी सैक्टर है संबाद इंडस्टी सैक्टर रहन थीखे जी अब आता है इसका फॉर्थ पॉइंट आब उसमें जासे तीन सब्सक् Tips पॉइंट आते हैं पर एक चोटे चोटे Micro Economic Variable और Price Individual, Consumer Demands, Wages Rent, Profit and Revenue मतलब यह मेजर करता है Micro Economic Variable को जो है हमारे Price Individual, Consumers Demands, Wages Rent, Profit और Revenue को ठीक है जी अब अगर हम बात करें Individual, Consumers की Consumer हमारे Macro में भी है Macro Economic में Demands हमारी Macro में भी है पर इसमें क्या है Individual, माने एक अकेले बंदे की या एक अकेले City की Demand वे हमारी Micro Economic में आती है और अगर पूरे वर्ट की पूछेंगे तो हमारी वो Macro में आईगी ठीक है जी तो अगर आप लिख रहे हों है इसमें Major Variables तो आप इसमें Individual जुरूर लगाना ठीक है जी अब आता Macro Economic का फौर्ट पॉइंट The Major Variable of Macro Economic are Human Behaviors, Aggregate Supply और Unemployment मतलब जो Variable है Macro Economic के वे है Human Behavior Aggregate Supply और Unemployment Unemployment का मतलब है हमारा बे रोजगारी जो हमारा बे रोजगारी है मानि जिनको काम नहीं है बे रोजगार है वे हमारे Macro Economic में आते हैं मानि कि पूरे वर्ट केस में पूछ रहा है Unemployment हमारे पूरे वर्ट की होती है ठीक है जी तो ये हमने बता दिये Macro Economic के Human Behavior Human Behavior माने पूरे वर्ट में जो humans आते हैं जितने सारे उन सबका behavior Aggregate Supply माने Whole Supply पूरे वर्ट की पूरे अंडिया की या पूरे वर्ट की Supply ये हमारी Aggregate Aggregate मतलब Whole Whole या All ठीक है जी अब आता हमारा 5th point Micro Economic का 5th point जो है ये इंट्रेड्यूस करता नेम दिया गया था प्रोफेसर Alfred Marshall ने Difference between में ये जो नाम है प्रोफेसर Alfred Marshall ने लिखा था और Macro Economic जोन मेरोल्ड किंस ने लिखा था Macro Economic और जहां तक है Difference में बात Sorry Definition में जो समझाया जाता है दो टाइप्स की हमारी Economics होती है Micro और Macro Micro में उसमें जहां तक है इसमें एक बार उसमें बताया था Economic Micro Economic में कि Adam Smith ने इसको बताया था और जोन मेरोल्ड किंस ने Macro Economics को बताया था पर आप Difference में लिखेंगे Professor Marshall 5th Point Adam Smith मत लिख देना और 5th Difference में आप Macro Economic में इसमें जोन मेरोल्ड तीन से लिखेंगे ठीक है जी तो यहां पे हमारे Difference किलियर होते हैं सारे पर अब एक नया पार्डिस में हम कर रहे हैं इंट्रेड्यूस जो केवल दो या तीन मिनिट का है तो यह जो हमारा टोबिक था वाट आर्ड़ वैरीवल्स ओफ माइक्रो एंड मैक्रो इकनोमिक्स वह हमारा यह रह गया था तो इसके हम डिफरेंस के साथ ही यह से पढ़ेंगे डिफरेंस हमने बता दिए डिफरेंस बिट्वीन माइक्रो एंड मैक्रो एकनोमिक्स तो आप हम वैरीवल्स बताएंगे वैरीवल्स में कोशन आता है आपका वार अर्दा वैरीवल्स वैरीवल्स ओफ माइक्रो एंड मैक्रो एकनोमिक्स यह जादर से जादर आपका दो से तीन नंबर का आता है ठीक है जी तो माइक्रो इकनोमिक्स के डिफरेंस और मैक्रो इकनोमिक्स के आपके सामने है याद नहीं करने अपना समझिए अपने भाशान बनाएंगे यह भी आपसक्त उसक्त मैक्रो इकनोमिक्स में कंजूंर ब्यविएर याद निकरने हैं अपने बहुद रहने करने हैं को प्रेठी या बहुद ठीक है जी अब माइक्रो एक अभ्रन में कैसे कैसा हम आपको बतातें ir आप कन्जिआ मज्यवियर कॉन होते हैं आप बताईए इस प्रेडिऊचर इसमें प्रैस की सिंगल प्रास जैसे आप सूट ख्रीद ने गहें उसका उसने ना प्राइस बताया यह सिंगल in-deeleg R oyizes वह थिएयरयो प्राइस में आता हमारा कि एग्रीगेट कि हुआइज जिसको हम एडी भी कहते हैं एग्रीगेटड़ इमांड़ मैंने कि एएस कि एग्रीगेट सप्लाय ठीक है जी अब बात आती है जरा हमारी macro economic की unemployment unemployment मानेगी हमारी मैंने आपको बताया था अभी बेरोजगारी यह पूरे वर्ड की है तो इसलिए macro में आई national income आप जैसे बड़ा आगया national national माने पूरे इंडिया की मने पूरे वर्ड की income यह हमारे इसलिए macro में आई inflation डिफलेशन जो हमारा हमारी मंदी है माने जैसे हमारे rates कम होते हैं पैट्रोल पे यह डीजल पे पैट्रोल हमारा इतने रुपए है और डीजल हमारे कम है यह कम हमारा 40 रुपए है एक्सांपल के तो रुपए एक्सांपल बता रहा हूं तो अब यह तो है निए पर्मेनेट के rate कभी यह 80 हो जाएगा कभी यह 100 रुप हो जाएगा माने की कभी घड़ जाएगा कभी बढ़ जाएगा यह मारे inflation डिफलेशन होते हैं इंफलेशन बढ़ना कि में मन्त की या फिर पूरे येर की पूरे साल की income जो टोटल में यह पूरे वर्ल्ड में मनें पूरे वल्लड की इंकम ठीक है हमने आपको वेरियेबल प्रसा दी है याँ इसमें से कोई से भी 3 को चार याद कर सकते हैं अब जो ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब ने किया प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिए जिससे हमारी नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास टाइम टो टाइम ली पोस्टे रहे तो चलिए इस वीडियो को आइन करते हैं धन्यवाद